IPL 2018 के 34 मैच में मुंबई इंडियन्स ने किंग सिलेवन पंजाब को 6 विकेट से हरा दिया इन दोर में खेले गए इस मैच में मुंबई को जीत के लिए 175 रन का टारगेट मिला था जवाब में उसने 176 रन बना कर मैच जीत लिया इस मैच में हार के बाद पंजाब टीम के मेंबर युवराज सिन्ग जाकर रोहित शर्मा से मिले मैच गत्म होने के बाद क्रिकेटर युवराज सिन्ग ने अनोखे अंदाज में जाकर रोहित शर्मा से मुलाकात की अपनी टीम की हार के बाद यूवराज सीधे रोहिद के पास गए और जाकर उनका कॉलर पकड़ लिया यूवराज के तेवर इस दोरान गुस्से वाले जरूर थे लेकिन वे ये सब मजाक में कर रहे थे यूवराज उन्हें जीत की बधाई दे रहे थे दरसल यूवराज और रोहिद के बीच काफी अच्छी दोस्ती है और इसी के चलते उन्होंने इस अंदाज में रोहिद को जाकर विश्ख किया यूवराज की विश्ख करने की ये अदा फैंस को भी पसंद आई और उनका ये फोटो सोशल मीडिया पर भी तेजी से वाइराल हो गया